नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम Dr.Shyam K Jaiswal है। मैं Sr Consultant Neurophysician brain मस्तिष्क और नसों का डॉक्टर हूँ, जो KIMS-SUNSHINE Begumpet में काम करता हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आपको epilepsy, मिर्गी, झटका, इसके बारे में बात करना चाहता हूँ, जो बहुत ही कॉमन बीमारी है और जिसके बारे में पब्लिक को बहुत ही अंधविश्वास है। इसलिए मैं ये चीज़ बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि आपसे बात करूँ। तो पहले मुझे कुछ बातें बतानी है कि जो epilepsy है, जो मिर्गी की बीमारी है, जो झटके की बीमारी है, ये जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज़ समझना चाहिए। ये एक ब्रेन की बीमारी है। उसका रीजन क्या है मैं आपसे डिस्कस करूंगा, आपको बताऊंगा मैं, जिसको जो है जिसका ट्रीटमेंट देके पूरी तरह क्योर हो सकता है। ये एक बहुत बड़ी बात है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात है कि इसके बारे में बहुत ही अंधविश्वास है, लोगों के बारे में बहुत ही इसके बारे में गलत पता गलत होता है कि ये काला जादू से होता है, देवी के आने से होता है। ये सब चीज़ जो है बहुत ही गलत भावना है, उसका मैं आपको सब रीजंस बताऊंगा। तो ये epilepsy जो होता है, क्या होता है कि ये दिमाग के अंदर कुछ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी एक्सेस होने के वजह से ये epilepsy की बीमारी होती है। और ये epilepsy बीमारी जो है उसके रीजन क्यों है, जो आप जो जानना चाहते हैं, तो क्या होता है कि जब हमारे जब बच्चे पेट में रहते हैं, माँ के गर्भ में रहते हैं, तो उसमें जब ब्रेन का, जब दिमाग का डेवलप होता है, उसमें कभी-कभी कुछ-कुछ एबनॉर्मलिटी हो जाती है जो हेरिडिटरी नहीं होती। हेरिडिटरी मतलब पेरेंट्स से आना, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। ये किसी किसी को हो जाता है, मतलब लाख में से एक आध बच्चे को ऐसा होता है जिसका ब्रेन डेवलप की वजह से कुछ एबनॉर्मल डेवलप हो गया, सही डेवलप नहीं हुआ, तो उससे फिर से आ सकता है। सेकेंड रीजन क्या है कि डिलीवरी के समय अगर कुछ बराबर से डिलीवरी नहीं हुआ, उसमें ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन सही से नहीं मिला, तो भी मिर्गी आने का चांस होता है। थर्ड क्या है कि अगर किसी को कुछ इन्फेक्शन हो गया, ब्रेन इन्फेक्शन हो गया, तो उसके वजह से भी उनको फिट्स आ सकता है। थर्ड जो बहुत कॉमन रीजन्स है मिडिल एज में, आजकल जो एक्सप्रेस हाईवे बन गया है और बिना हेलमेट के लोग चलते हैं, उससे क्या होता है, सर पे चोट लगती है, हेड इंजरी होती है, और हेड इंजरी के वजह से ब्रेन की नसें डैमेज से फिट्स का कारण होता है। इसलिए मैं अपने सारे दोस्तों, फैमिली मेंबर्स के बोलता हूँ, तो वो एक किलोमीटर भी जाना है तो हेलमेट पहन के जाना है, क्योंकि हेड इंजरी के वजह से फिट्स आने का चांस बहुत होता है। और ये चीज़, और उसके बाद मिडिल एज में कभी-कभी बहुत ही कम रीजन्स हैं, जैसे ब्रेन में ब्लड क्लॉट हो गया, पालिश का अटैक आ गया, लकवा आ गया या ब्रेन ट्यूमर हो गया, तो उससे फिट्स आ सकता है। लेकिन मेन रीजन जो बच्चों में होता है, उनका ब्रेन सही डेवलपमेंट नहीं होने से, ब्रेन में इन्फेक्शन होने के वजह से और ब्रेन में कुछ केमिकल मेटाबॉलिक चेंजेस की वजह से होता है। तो दो तरह के फिट्स होते हैं, वो समझना है हम लोग को। एक को कहते हैं पार्शियल और एक को कहते हैं जनरलाइज। पार्शियल मतलब उसमें एक साइड में हाथ पांव जो है फिट्स हाथ पाँव में अकड़न होती है, और दूसरा होता है जिसमें होता है पूरे दोनों चार पाँव हाथ अकड़न होती है ऐसे। तो ये चीज़ जो है आपको फिट्स के बारे में मैंने बताया कि उसमें सिम्टम्स क्या होते हैं। अब जो ये है कुछ कभी कभी फिट्स क्या होता है कंटिन्यूस आते रहते हैं, और उस समय तो डेफिनेटली किसी का भी फिट्स आए तो इमीडिएटली हॉस्पिटल में जाके डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़रूरी है। अगर क्या हो गया तो कैसे डायग्नोसिस करते हैं फिट्स का, ये बहुत ज़रूरी है। तो दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है फिट्स को डायग्नोस करने के लिए, ईईजी टेस्ट और एक स्कैन करना। स्कैन में के लिए एमआरआई ब्रेन जो है इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे हम लोग को समझ में आता है, और ईईजी अच्छी तरह ईईजी टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और ये दोनों अच्छी क्वालिटी का जो है ईईजी एमआरआई होना जरूरी है। और ये दोनों जो है हमारे हॉस्पिटल किम्स में, सनशाइन मेरे क्लिनिक में फैसिलिटी अवेलेबल है। अब ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि ये बोलते हैं एक बार फिट्स आ गया तो क्या होगा, लेकिन आपको ये जाना जरूरी, यहाँ लिखी क्या लिखा हुआ है, सेवेंटी परसेंट जो फिट्स की बीमारी जो है अच्छे मेडिसिन से कंट्रोल हो सकता है, और बाकी के थर्टी परसेंट भी उसको सही से डायग्नोसिस करके कुछ कुछ सर्जरी भी अवेलेबल होता है epilepsy सर्जरी का, वो सर्जरी करने से भी वो फिट्स को कंट्रोल किया जा सकता है। अब मैं कुछ आपको बताना चाहता हूँ कि फिट्स को कैसे रोका जा सकता है। फिट्स को रोकने के लिए रेगुलर मेडिसिन लेना बहुत ज़रूरी है, अच्छी नींद होना और अच्छे टाइम पे खाना खाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए टाइम पे सोना, दवाई ठीक से लेना और अच्छा खाना खाना बहुत ज़रूरी है। अब जो फिट्स आ गया तो हम लोग को क्या अवॉइड करना चाहिए, दो चीज़ अवॉइड करना चाहिए, एक स्विमिंग अवॉइड करना चाहिए, एक ड्राइविंग अवॉइड करना चाहिए। ये दो चीज़ों से क्या होता है, खुद के जान का खतरा आता है और जो आपके आसपास रहते हैं उनको जान का खतरा भी हो सकता है। अब जो है ट्रीटमेंट कितने चलना है वो डिपेंड करता है कि कैसी फिट्स की बीमारी है। अगर किसी को फिट्स आ गया तो क्या करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। अगर फिट्स को आ गया तो ये हमारे बहुत विश्वास के हाथ में चाबी दे दिया या प्याज दे दिया, ऑनियन दे दिया या फिर चप्पल सुंघा दिया तो उसे फिट्स कंट्रोल होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फिट्स आया तो उनको आसपास जितनी भी कोई चीज़ें हैं उसको इंजरी, क्योंकि हाथ बहुत झटके आते हैं, इंजरी हो सकती है, इसलिए उनको साइड में सुलाना चाहिए। ये देखिए आपको साइड में सुला देना चाहिए, साइड में सुला के मुंह क्लीन करना चाहिए, जिससे मुंह से कभी कभी ज़्यादा झाग से सांस भी अटक सकती है। ऊपर का कॉलर जो है वो निकाल देना चाहिए और उनको साइड में सुला के उनको जोर से पकड़ना नहीं चाहिए। कभी अगर बहुत ही जोर से पकड़ा तो उनका फ्रैक्चर होने का चांस भी होता है। जैसे फिर सांस आने दीजिए, एक दो मिनट में वो शांत जाता है और उसके बाद तुरंत एम्बुलेंस को बुला के गाड़ी में लेके तुरंत हॉस्पिटल में इमरजेंसी में लेना चाहिए, जहाँ पे उनको फिट्स के इंजेक्शन से उनको फिट्स कंट्रोल हो सकता है। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये चीज़ जो है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, जो मैं बताया जूता सुंघाना, चप्पल सुंघाना, ये सब चीज़ से कुछ नहीं होता है। उनको बराबर से ईईजी और एमआरआई करके उनको बराबर डायग्नोस करके ट्रीटमेंट कर सकता है। जो एक महत्वपूर्ण बात मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जो बहुत ही गलत भावना है कि अगर फिट्स अगर अगर कोई लेडीज़ को हो गया तो उसके बच्चों को भी हो सकता है, वो उनके प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम हो सकता है, वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकते, ये बहुत गलत भावना है। मैं बहुत सारे ऐसे फैमिली काउंसलिंग करता हूँ, मैं बोलता हूँ कि जो भी आपके होने वाले पति हैं, आप उनसे मुझे बताइए या फैमिली मेम्बर्स हैं, एक बार किसी औरत को फिट्स हो गया तो उसके बच्चों में फिट्स होना ये 99% चांसेस नहीं होता है। किसी औरत को फिट्स है तो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती है, वो भी 99% गलत है। आजकल के मॉडर्न टाइम में इतने अच्छे अच्छे मेडिसिन आए हैं, वो मेडिसिन अगर प्रेगनेंसी में भी लिया, अगर जब लोग पेट से हैं, गर्भवती हैं, तभी मेडिसिन लिया, तो उससे मेडिसिन से बच्चों को कुछ साइड इफेक्ट होने का चांसेस 99% नहीं है। इतने अच्छे मेडिसिन आए हैं। और उसके अलावा अच्छे डायग्नोसिस से वीडियो ईजी करते हैं, स्टीरियो ईजी करते हैं, उसे करके कुछ जो थर्टी परसेंट पेस में epilepsy सर्जरी करके भी उसमें भी उसमें भी काफ़ी सारे लोगों को क्योर भी किया सकता है। तो epilepsy जो है, फिट्स जो है, मिर्गी है, वो क्योरेबल डिजीज भी, ये समझना जरूरी है। धन्यवाद मित्रों, और मैं सुमन टीवी को भी धन्यवाद करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया आप लोग से बात करने के लिए। थैंक यू, धन्यवाद।